मिस्टर फ्रैंकलिन, आपको जल्दी से जल्दी ये घर छोड़ के जाना होगा, ये गवर्नमेंट की तरफ से नोटिस है। अरे लेकिन सर ये घर छोड़ करके मैं कहाँ जाऊँ? मान रहा हूँ कि यार मैं लोन के लिए थोड़ा पैसा लिया था और जिसको मैं चुका नहीं पाया, लेकिन यार प्लीज़ प्लीज़ मुझे और दो तीन महीने का मोहलत दे दो, मैं कुछ भी करके यार इस घर को भाई क्लेम कर दूंगा यार, मैं पैसे चुटा दूंगा, प्लीज़ अभी बस दो महीने का टाइम दे दो सर प्लीज़। नहीं नहीं नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता है। तुम ऑलरेडी हम लोगों से छह महीने का टाइम ले चुके हो और अभी तक तुम हमारा पैसा चुका नहीं पाए हो। जल्दी से ये घर खाली करो, आज से ये घर मल्होत्रा साहब का होने वाला है। लेकिन यार अब सर प्लीज़ यार कुछ तो करो, रहम करो, मैं मैं कहाँ जाऊँ यार? आपको दिख रहा होगा कि ये मेरा एक छोटा भाई भी है और मेरा एक पालतू कुत्ता भी है, हम लोग यार तीनों कहाँ जाए यार अभी इस वक्त के टाइम पर। मान रहा हूँ कि यार अभी हमारा हालत काफ़ी ख़राब चल रहा है, बट सर कुछ तो समझा करो, कुछ तो रिहाज करो। आ रहे सर ये टकले वाले सर आप ही कुछ समझा लो। अबे और टकला किसको बोला बे साले, वो एक तो पैसा नहीं दिया है, ऊपर से मेरे को टकला बोलता है, जल्दी से घर से बाहर निकल। अरे सर सर आप तो बुरा मान गए, मैं तो मजाक कर रहा था सर। और वैसे भी ये दूसरे वाले सर वो भी तो थोड़ा सा टकला टाइप के लग रहे हैं। अबे ओ तेरा हिम्मत कैसे हुआ, तू मेरे को टकला बोल रहा है, जल्दी से जल्दी से घर खाली कर, वैसे भी तू बहुत टाइम से पैसा नहीं दिया है, जल्दी से घर खाली कर। लेकिन सर यार कुछ तो रिहाज कर लो, आप बस मेरे को ये बता दो कि मैं अभी जाऊँ कहाँ पर। वो सब मुझे नहीं पता कि तुम कहाँ जाओगे क्या करोगे, पर यह घर अभी के अभी खाली होना चाहिए। तुम्हारे पास सिर्फ के सिर्फ अभी दस मिनट का टाइम है, जल्दी से ये घर खाली करो या फिर हमें फोर्सफुली तुम्हें धक्के मार के इस घर से निकालना होगा। बे यार गाइस क्या करूँ मैं यहाँ पर, मेरे को कुछ भी समझ नहीं आ रहा। अरे फ्रैंकलिन भैया क्या हो गया? अबे यार क्या क्या हो गया यार, घर हमारा अब नीलाम होने वाला है और अभी हम लोग कहाँ पर जाए, मेरे को कुछ भी समझ नहीं आ रहा। अरे लेकिन फ्रैंकलिन यार तूने तो बोला था कि तू पैसा दे देगा यार कुछ भी करके। अबे यार चॉप बोला तो था मैंने, बट नहीं हो पाया यार, अरेंज नहीं हो पाया कुछ भी करके। अरे लेकिन भैया मेरे को तो अभी से भी बहुत ही ज़्यादा भूख लग रहा है, हम लोग अगर बाहर चले गए तो खाएंगे क्या और रहेंगे कहाँ पर, और रात को तो मेरे को डर भी लगता है बाहर सोने में। अरे नहीं नहीं भैया कुछ भी बोल के दो तीन महीने का मोहलत और मांग लो ना। अरे यार SHINCHAN मैं कोशिश तो कर रहा हूँ बट ये सर तो मान ही नहीं रहे। अरे सर यार देखो यार बच्चा भी बोल रहा है, आप बस मेरे को एक महीने का तो मोहलत दे दो एटलीस्ट। नहीं नहीं नहीं, मैंने बोला ना तुम्हें दस मिनट के अंदर घर खाली होना चाहिए और बिल्कुल भी कुछ नहीं सुनेंगे हम लोग। यार चलो ठीक है यार, ठीक है सर, CHOP और SHINCHAN यार हम लोग कुछ ना कुछ फिगर आउट कर लेंगे, तुम लोग बिल्कुल भी टेंशन मत लो। जब तक तुम्हारा फ्रैंकलिन भैया जिंदा है तुम लोगों को ना ही भाई मैं प्यासा या फिर भाई भूखा सो, सोने दूंगा, ना ही यार मैं कहीं बाहर सोने दूंगा। चलो ठीक है, मैं अभी सर आप बस मेरे को दो मिनट दीजिए, मैं अंदर जाके कुछ ना कुछ थोड़ा मोड़ा सामान लेके आता हूँ ताकि मैं बाहर भी अगर रुकूँ तो कुछ ना कुछ खाना पीना का सामान मैं बना पाऊँ। अच्छा अच्छा ठीक है, जल्दी से जा करके लेके आओ। ओके गाइस, ओके गाइस, अगर अभी आपको लग रहा होगा कि यहाँ पर भाई साहब क्या चल रहा है, तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि अभी मेरे ज़िंदगी में कुछ भी चीज़ें सही नहीं चल रहा। तो बात कुछ ऐसा है कि अभी यार चार पाँच छः महीने की पहले की बात होगा, तो यार कुछ बहुत ही बड़ा साठ सत्तर लाख का मैंने लोन लिया था, जिसको लेकर के ना यार मैं एक छोटा सा रेस्टोरेंट खोलने वाला था, बट वो यार मेरा चला नहीं बिल्कुल भी। और ऊपर से यार हम लोगों ने यार शोरूम बिजनेस खोलने का भी प्लान करा था हम तीनों ने, बट वो भी गाइस यार सक्सेसफुल हो नहीं पाया। खा पी कर सारे पैसे हम लोग उड़ा दिए। इस वजह से गाइस यार अभी मेरा ये हालत हो चुका है। बाकी चलो बाहर जाके बताता हूँ। ठीक है सर, अभी मैं थोड़ा मोड़ा अपना सामान लेके आ चुका हूँ, तो चलो सर मैं अभी बाहर चलता हूँ फिर। अच्छा अच्छा ठीक है, जाओ जाओ। ओके गाइस, तो अभी फटाफट से हम लोग बाहर चलते हैं और यार देखते हैं कि बाहर हम लोग क्या कर पाएंगे। फिलहाल चलो, फिलहाल I think कि हम लोग अपना गाड़ी तो लेकर के जा पाएंगे। बोलो अंदर फटाफट से गाड़ी लेकर के चले जाते हैं गाइस। ओए वाह रुक रुक, ओ हीरो कहाँ लेके जा रहा है गाड़ी को? अरे सर ये गाड़ी तो मेरा है ना, मैंने बहुत ही मुश्किल से परचेज किया था इस गाड़ी को, बहुत ही मुश्किल से खरीदा था सर, प्लीज़ इस गाड़ी को तो मुझे लेना ले जाने दो। अरे नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल भी ऐसा नहीं होगा, चल के जाओ जहां पर भी जाना होगा, तुमने एक पैसा भी नहीं दिया है हमको, और इसके बदले में तुम्हारा घर, गाड़ी, सभी चीजें अभी बिक चुका है, तुम्हें पैदल ही चल के जाना होगा। अगर मेरा बस करेगा तो मैं तुम्हारा जिन पैंट भी खींच लूंगा। ये वीडियोस भाई अच्छे बच्चे देखते हैं, तुम यार मेरे पैंट कैसे खींच लोगे? चलो सर ठीक है, मैं पैदल ही चलता हूँ। ठीक है यार कोई बात नहीं, पैदल ही चले जाएंगे, उसमें क्या बड़ी बात है। बट गाइस यार जैसे कि मैंने आपको बोला कि अभी मेरा हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो चुका है, मतलब कि यार नॉर्मल गरीब भी मैं होता तब तो भाई साहब यार ठीक ही होता, बट यार होमलेस सोच सकते हो भाई, मेरे पास अभी घर भी नहीं है। और लॉस सैंटोस के अंदर ऐसा सीन है कि यार गरीब से जो गरीब होता है ना, जो लोग भाई भीख भी मांगते हैं ना, उनके पास भी एक छोटा मोटा किराया तो होता ही है, जहाँ पर रात में जा करके सो तो पाए एटलीस्ट। बट अभी मेरा ऐसा हालत हो चुका है कि ना ही अभी मेरे पास कोई घर है, ना ही कोई गाड़ी है, तो क्या करूं मेरे को अभी कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। चलो यार ट्राई करते हैं किसी से यहाँ पर लिफ्ट लेने का। एक सेकंड को, अरे मैडम मैडम मेरे को लिफ्ट दे दीजिए प्लीज़, मेरे को बस थोड़ा सा ही आगे पर जाना है, मेरे को थोड़ा सा काम ढूंढना है।
निकलो निकलो निकलो, काम धंधा नहीं है क्या, कुछ चले आते हैं सुबह सुबह।
बे यार घोर, अबे CHOP यार हट जा सामने से। ये, ये मैडम तो वैसे भी गुस्से में नजर आ रही है, क्या पता तेरे को चढ़ाई दे। ओए आओ जा, जा सामने से आ जा, हम दूसरे वाले अच्छे वाले सर से मदद लेते हैं। सर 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 आप तो मदद कीजिए मेरा, थोड़े ही बस आगे छोड़ दीजिए, हम तीन ही लोग हैं बस। अबे ओ सामने से हटता है या फिर चढ़ाऊँ तेरे को? अरे नहीं नहीं सर मत चढ़ाओ मत चढ़ाओ, मैं हटता हूँ, सामने से हटता हूँ। अ तो हटना जल्दी से, चले आते हैं मुंह उठा कर कहीं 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 से। अबे यार गाइस चलो ठीक है कोई बात नहीं, अभी मेरे पास पंद्रह बीस रुपये होगा मेरे को जितना लग रहा है, तो उसी से हम लोग टैक्सी में चले जाएंगे। अरे लेकिन भैया हम लोग जाएंगे कहाँ पर ये तो बताओ। आ, कहाँ पर जाएंगे वो मेरे को नहीं पता है, बट चलो देखते हैं वो टैक्सी जब आएगा तो हाँ तभी देखेंगे। मैं सोच रहा हूँ कि यार क्यों ना हम लोग यार बीच के पास में जाए और वहाँ पर यार कुछ काम वाम ढूंढने की कोशिश करेंगे, बट फिलहाल यार इस वाले जगह के अंदर थोड़ा सा खड़ा हो जाते हैं, क्योंकि यार मेरे को इतना पता है कि टैक्सी यहाँ पर आती है। यहाँ पर लगता है कोई जाने वाला है। ओ सर जी जाओगे क्या कहीं पर? जाऊंगा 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 सर। अरे, टैक्सी आ गई टैक्सी आ गई, चलो बैठो बैठो बैठो, जल्दी से बैठ जाओ सभी लोग, बैठो बैठो जल्दी बैठो, दूसरे लोग भी मिलते हैं, जल्दी से बैठो। लेकिन ओ भाई साहब ये बताओ कि जाओगे कहाँ पर?
कहाँ पर जाऊंगा मेरे को वो नहीं पता है। बट वेट, ये क्या चीज़ है रास्ते में भाई साहब यार गन पकड़ के लोग क्यों खड़े हैं? ये क्या सीन हो रखा है यहाँ पर ड्राइवर जी? अबे और ड्राइवर होगा तू, और ये रास्ते में बाकी तेरे को नहीं पता क्या अभी शहर में क्या सीन चल रहा है? आज शहर में अभी क्या सीन चला है? नहीं नहीं मेरे को तो कुछ नहीं पता है। आओ शहर में मलिक साहब का राज है ना, तेरे को पता ही होगा। मलिक साहब, हाँ हाँ, अब कहीं वो मलिक भाई के बारे में तो बात नहीं कर रहे हो जो लॉस सेंटोस का अभी बहुत ही बड़ा गुंडा बन चुका है। हाँ हाँ हम भाई मलिक भाई के बारे में ही बात कर रहे हैं। तो मलिक भाई और अब्बू भाई दोनों अभी दंगा हो चुका है उन दोनों के बीच में। अच्छा अबू भाई तो यार साउथ ईस्ट में वो उनका राज है ना, ऐसा जितना मेरे को पता है। अरे फ्रैंकलिन भैया आपको तो सारी गुंडे मोबाइलियों के बारे में बहुत ही अच्छे से पता है। अबे वो चुप बैठना थोड़ा, मेरे को पता है बस थोड़ा थोड़ा सा। और बाकी यार ड्राइवर वाले भैया तुम ये बताओ कि उनके बीच में पंगा क्यों हो रहा है अभी? अरे वो मेरे को क्या पता, मेरे को बस इतना पता है कि वो दोनों पार्टी के बीच में अभी बहुत ही ज़्यादा तंगे बंगे चल रहे हैं और इसके वजह से अभी शहर के बीचों बीच भाई साहब यार हार काट मार पीट वो सब चल रहा है, इसलिए बस वही सीन है यार। बस हाँ तुम वैसे काम करने का तुम्हारा मन ही करे तो तुम मलिक भाई के पास चले जाना, क्या पता तुम्हें कुछ काम वाम वहीं पर ही मिल जाए। चलो बाकी ठीक है, उतर जाओ यहाँ से पंद्रह रुपए दे करके। ठीक है सर जी, अपना ख्याल रखना। चलिए मिलते हैं कभी बाद में फिर, टैक्सी तो हमारा यहीं पर ही चलता रहता है, कभी आ जाना, चलेंगे कभी बाद में। वैसे भी तुम जैसे गरीब लोगों के वजह से ही तो मेरा बिजनेस चलता है। <laughs> गाइस यार जाते जाते टैक्सी वाले ने भी मेरा काफ़ी ज़्यादा बेइज्जती कर दिया, मेरे को साला गरीब बोल रहा है। एक टाइम पर यार मैं लैम्बोर्गिनी से घूमता था, बट फिलहाल यार हालत ऐसा हो गया है कि क्या ही कर सकता हूँ। अरे लेकिन फ्रैंकलिन भैया ये तो बताओ कि आप पानी में क्यों घुस रहे हो? कहीं आप पानी के अंदर घुस के मरने जाने वाले तो नहीं हो? अबे वो कैसे बातें कर रहा है, आज तो वैसे भी सुबह से मैंने नहाया नहीं है, तो इसलिए यार पानी के अंदर घुस मैंने इसलिए रहा हूँ क्योंकि यार थोड़ा सा भी नहा लेते हैं सबसे पहले तो। और वैसे भी लॉस सेंटोस का समुंदर का पानी काफ़ी ज़्यादा क्लीन तो होता है। चलो अभी मैंने नहा धो लिया है, चलो अभी बाहर आते हैं। एक काम करते हैं यार, इनसे ही पूछते हैं थोड़ा सा कि क्या सीन है। ओ भाई यार आपके पास कुछ काम वाम करने को है क्या? मतलब क्या, ओ एक सेकेंड, ओ भाई ये दोनों भाग क्यों गए यहाँ पर? पता नहीं गाइस यार ये सब भाग क्यों रहे हैं, सभी लोग एकदम से डरे हुए, लगता है यार कुछ दंगे वंगे हो रहा है। चलो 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 और आगे चल के यार थोड़ा सा देख के आते हैं कि भाई साहब यार यहाँ पर सीन क्या हो रखा है। मेरे को कुछ पता तो लग नहीं रहा है कि यहाँ पर कुछ तो सीन हो रहा है, क्योंकि सारे लोग यहाँ पर इधर से उधर भाग रहे हैं। चलो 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 आगे जाके देखते हैं। उस अब्बू की इतनी हिम्मत है, सभी अपने अपने गाड़ी रोको यहाँ पर, वरना सबको मार डालूंगा, सबको खत्म कर डालूंगा यहाँ पर। गाड़ी रोको सब अपना अपना। अरे भागो रे भागो रे भागो रे, मलिक आ गया मलिक आ गया, भागो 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 सब भागो भागो। मलिक के सामने कोई भी अपना हाथ खड़ा नहीं कर सकता, सबको मार डालेगा मलिक। और ये रहा अब्बू, आओ आओ सभी लोग आओ, आज अब्बू हम सबसे मरना चाहिए। इसको मारूंगा सबसे पहले, मेरे ऊपर गोली मारने का इतना हिम्मत भला कौन रखता है। ओ अब्बू तेरा बहुत हो गया, देख चारों तरफ से मेरे गुंडे तेरे को घेर चुके हैं और बहुत ही जल्दी तू भी मेरे से मरने वाला है अब्बू। हाँ तुझे क्या लगता है तू मेरे को आसानी से मार देगा? अभी कुछ ही समय के अंदर ही अंदर तेरा डाउनफॉल शुरू होने वाला है मलिक, उसके बाद पूरा लॉस सेंटोस मेरा ही मेरा होगा। पहले खुद को तो बचा ले साले, उसके बाद पूरा लॉस सेंटोस को कवर करने के बारे में सोचना।
वो तो तेरे को कुछ ही टाइम के अंदर वैसे भी पता चल जाएगा। सर सर हमारे ऊपर अटैक हो चुका है सर। सर हमारे ऊपर अटैक हो चुके हैं, बहुत सारे बंदे आ चुके हैं सर। अरे अरे मारो रे सभी के सभी मारो। अरे सब, अरे मारो रे यार, ये लोग मेरे को मार डालेंगे। अरे ये लोग मेरे को मार डालेंगे यार, मारो जल्दी से मारो। मेरे पास बस एक पिस्तौल है, तुम सबके पास असोल्ट राइफल है। मारो मारो सभी को मार डालो, कोई भी यहाँ पर जिंदा नहीं बचना चाहिए। सभी को मारो, सभी को मारो। यहाँ पर इन लोगों की इतनी हिम्मत, ये लोग मलिक को मारेंगे, वो भी लॉस सैंटोस के अंदर। हाँ, लगता है मलिक तू अभी अकेला पड़ चुका है, क्योंकि अभी सारे बंदे तेरे मर चुके हैं और अभी तू मेरे हाथ से मरने वाला है, और वो भी बहुत ही दर्दनाक मौत मरने वाला है मलिक। अरे छोड़ दो यार मुझे, कि मुझे मार करके तुझे क्या मिलेगा वैसे भी। और हम दोनों पहले की तरह भाई भाई बन के राज करते हैं ना लॉस सैंटोस के ऊपर। मेरे को मत मार रहे यार मेरे भाई। हाँ, अगर ये बात तू दस मिनट पहले बोलता तो शायद कुछ हो पाता, बट अभी ऐसा कुछ भी नहीं होगा और तू मेरे ही हाथ में मरेगा मलिक। लॉस सैंटोस के अंदर अभी मेरा ही मेरा राज होगा। ओ नो गाइस, ओ नो, यहाँ पर तो यार इन दोनों के बीच में दिन दहाड़े में भाई साहब यार फाइट चल रहा है। तो एक काम करते हैं यार, शिनचैन और CHOP तुम दोनों यहीं पर रुको। मैं सोच रहा हूँ ऐसा कि जहाँ वहाँ पर जाकर गए मैं यार मलिक भाई को बचा लूंगा वहाँ पर। और यार अगर एक बार मलिक भाई को मैं बचा लेता हूँ ना तो यार कुछ ना कुछ काम तो वही मेरे को दे देंगे। और वैसे भी हमारे पास फूटी कोड़ी नहीं है तो यार कुछ ना कुछ जुगाड़ तो हो ही जाएगा। अपने जगह से मत हिलना सालो। चलो ठीक है ठीक है, अभी आगे चलते हैं और फटाफट से जाकर के पहले तो यार इनके सारे बंदों को ख़त्म करते हैं। अभी दो बंदे ही बचे हैं, तो यह एक ही बचा है। चलो इसको सबसे पहले ख़त्म करते हैं। एक सेकंड रुको, I think ये शायद मर चुका है। नहीं नहीं, ये दोबारा से जिंदा उठ चुका है। चलो मारते हैं इसको सही से। हट जाओ हट जाओ हट जाओ हट जाओ, हम मलिक भाई के आदमी है, हट जाओ। देखो अब्बू तेरा बहुत हो गया, अब तू मरने वाला है मेरे से। हाँ, अब लड़के तू मेरे को मारेगा, मेरे को हाथ लगा के तो। अरे ये क्या, तुमने तो इसे मार दिया। हाँ सर, मैं आप ही का ही आदमी हूँ, बट अभी तक खतरा टला नहीं है। अभी इसके और भी काफी सारे बंदे जिंदा है। आप सर मेरे पीछे भी जाओ, मैं आपके बचाने के लिए आया हूँ। अरे लेकिन लड़के तुम मुझे बचा के तुम्हें क्या मिलेगा वो सब मुझे नहीं पता सर, मैं बस आपको बचाने के लिए आया हूँ। आप बस मेरे पीछे पीछे रुकिए, अभी खतरा बिल्कुल भी टला नहीं है, आगे और भी काफी सारे बंदे हैं इनके। चलो मैं आगे चल करके सर उनसे आपको बचाता हूँ। रुको रुको सर, आप मेरे पीछे ही रहेगा, आपके ऊपर गोली लग सकती है। चलो गाइस सर, अभी मलिक साहब को जीतने का इससे बढ़िया टाइम और कुछ हो नहीं सकता। और मेरे को इतना पता है कि अगर मलिक भाई मेरे ऊपर यार खुश हो जाते हैं ना तो कुछ ना कुछ तो यार मेरे को मिल ही जाएगा। चलो अभी I think सिर्फ अकेला एक ही बचा है। चलो फटाफट से इसको भी मारते हैं। अबे ओ तू साले अब्बू का आदमी। चलो चलो चलो, I think ये अभी आ, नहीं नहीं नहीं, ये अभी भी जिंदा है। ओके गाइस, तो अभी सारे बंदे खत्म हो चुके हैं और यार यहाँ पर मलिक साहब भी आ चुके हैं। तो ऑलराइट यार मलिक साहब, आपको यार अभी मैंने यहाँ पर बचा लिया है। और सर आप मतलब कि यार क्यों ये सब दंगे मंगे में पड़ रहे थे? अरे लड़के तुम सबसे पहले मेरा जवाब दो कि तुमने मेरे को बचाया क्यों, मैं तो ऑलमोस्ट अभी मरने ही वाला था। क्या बोलूँ गाइस यार, डायरेक्टली मैं ये नहीं बोल सकता इसको कि मैं मदद चाहता हूँ। अरे लड़के रुक क्यों गए, बोलो ना। आ, सर वो बात यह है कि आ, जब मैं आपको पहली बार देखा तो मेरे को यार मेरे पिताजी की याद आ गया, तो इसलिए मैंने सोचा कि आपको मैं बचा लूँ और बाकी मेरा इस दुनिया में कोई भी नहीं है, तो इसलिए बस मैंने सोचा कि यार आपको ही बचा करके मतलब कि आपको ही एक फैमिली मेम्बर मैंने सोच लिया और इसलिए मैंने आपको बचा लिया सर। अरे लड़के तुम तो मेरे को बहुत ही अच्छे लगने लग जा चुके हो, और वैसे तुम्हें कोई काम की जरूरत है क्या? लॉस सैंटोस के अंदर मेरा ही राज चलता है, मैं तुम्हें किसी भी प्रकार का काम दे सकता हूँ। लड़के बोलो चाहिए क्या? आ, सर वैसे देखा जाए तो हाँ, मतलब कि काम तो चाहिए, क्योंकि सर अभी मैं यार पूरी तरीके से यार बेरोजगार हो चुका हूँ, मेरा घर भर बिक चुका है, जॉब जा चुकी है और मेरे पास अभी करने के लिए कुछ भी नहीं है। तो यार अभी बस मतलब कि दिन दहाड़े में भटकता रहता हूँ और अभी मैंने आपको देखा तो बस मैंने मदद कर लिया, तो लोगों की यार ऐसे ही मैं बस मदद करता रहता हूँ। और बाकी हाँ सर, अगर आप मतलब कि आप कुछ काबिल मेरे को समझते हैं तो कुछ काम वाम आप मेरे को दे सकते हैं, मैं बिल्कुल यार आपके लिए काम करने के लिए खुश रहूँगा। अच्छा लड़के ठीक है, चलो मेरे साथ। अरे लेकिन सर आ, वो बात यह है कि आ, मेरे पास अभी मेरे दो मतलब कि एक भाई और एक मेरा पालतू कुत्ता भी है, अगर आप कुछ बुरा ना माने तो हम उसको भी साथ लेके जा सकते हैं क्या? अरे बुरा मानने वाली क्या बात है, तुम चलो मेरे साथ आओ। नहीं सर पहले आप मेरे साथ आइए, मैं उनसे आपको मिला करके आता हूँ, उसके बाद ही हम लोग जाएंगे, ठीक है ना सर? अरे लड़के ठीक है बिल्कुल चलो। ये देखिए सर, ये रहा मेरा छोटा सा फैमिली, ये इसका नाम है, इस बच्चे का नाम है SHINCHAN और ये मेरा पालतू कुत्ता है जिसका नाम है CHOP. ये बातें भी करता है सर, CHOP कुछ बोल के दिखाओ। अरे सर क्या नाम है यार सब सर आपका? देखा सर ये बात भी करता है। अरे लड़के तुमने तो क्या कमाल का कुत्ता रखा हुआ है। चलो ठीक है, बाकी बात हम जाते हुए करेंगे, फिलहाल चलो मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें अपने लग्जरियस गाड़ी से बिठा के लेके चलूंगा। मतलब कि सर आप आपकी अलीशान गाड़ी में हम सबको बिठा के लेने वाले हो? हाँ बिल्कुल लड़के और बिल्कुल बच्चे, चलो मेरे साथ आओ। तुम सबने मलिक साहब को बचाया है और जो भी लोग मलिक साहब को बचाते हैं, मलिक उसकी किस तरीके से खातिरदारी करता है वो मैं तुम्हें अभी दिखाऊंगा, आओ मेरे साथ। वैसे तुम लोगों ने कभी भी रोल्स रॉयस में बैठा है क्या? आ, सर अगर मैं रोल्स रॉयस में बैठा होता तो यहाँ पर मैं आपके पीछे पीछे क्यों चल रहा होता? हाँ लड़के बात तो तुम सही बोल रहे हो, चलो आ जाओ, मैं तुम्हें रोल्स रॉयस में बिठा के दिखाता हूँ। आओ बैठ जाओ, बिल्कुल इसे अपना गाड़ी समझो। तुम लोगों ने मेरे जान बचाया है, तुम मेरे लिए भगवान के समान हो। हाँ जी सर बैठ गया। और बाकी सर ये बताओ कि आप मेरे को कौन सा टाइप का काम देने वाले हो? अरे लड़के मैं तुम्हें यार बहुत ही बढ़िया काम देने वाला हूँ, तुम बिल्कुल भी घबराओ मत। लेकिन सर आप ये तो बताओ कि आ, आप वैसे काम करते क्या हो? अरे तुम मजाक कर रहे हो क्या? तुम लॉस सैंटोस में रह रहे हो और तुम्हें मलिक के बारे में पता नहीं है क्या? अरे नहीं सर, मतलब कि पता है, बट मैं ऐसा सवाल इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि यार मैं बस ये जानना चाहता हूँ कि आप मेरे से क्या काम करवाने वाले हो, ताकि यार मैं भी थोड़ा सा प्रिपरेशन कर लूँ अपना। अरे लड़के तुम मेरे लिए चोरी करने वाले हो। चोरी करने वाला हो? हाँ ओके ठीक है सर, कोई बात नहीं। अभी तो मेरे पास कुछ भी नहीं है गाइस, कुछ भी काम करने के लिए। अगर भी ये मेरे को बुढ़ा मेरे को कुछ भी काम देता है तो चलो ठीक ही है। और बाकी लगता है इसका घर आ गया। ये देखो लड़के, ये मेरा घर आ गया। वैसे यार मैं तुम्हें लड़के लड़के कितने बार बुलाऊं, तुम्हारा नाम क्या है वैसे? आ, सर मेरा नाम तो फ्रैंकलिन है। अच्छा ठीक है फ्रैंकलिन, आ, चलो गाड़ी से उतर जाओ अभी।
हाँ सर आप गाड़ी रोकिए, हम लोग उतरते हैं। अब यार लग्जरियस गाड़ी में पहली बार बैठ रहे हैं, इसका मतलब ये तो थोड़ी ना है कि हम लोग बैठे ही रहेंगे। चलो सर आप हमें ये बताएं कि हमें अभी करना क्या है आपके लिए। अरे फ्रैंकलिन तुम इतने चिंता क्यों कर रहे हो? अभी वैसे ये मेरा आलीशान घर है, तुम जितने दिन चाहो उतने दिन यहाँ पर रुक सकते हो, कोई भी रोक टोक नहीं है यहाँ पर। आ, सर बिल्कुल रुकेंगे सर, वैसे भी अब अभी हमारे पास जाने के लिए कहीं पर भी कुछ भी घर नहीं है। और बाकी सर कुछ रेंट वेंट तो देना तो नहीं होगा ना? अरे नहीं नहीं बच्चे कैसे बातें कर रहे हो, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। फ्रैंकलिन तुमने मेरा जान बचाया, तुम जितने दिन चाहो उतने दिन रुक सकते हो। और क्या काम है वो मैं तुम्हें बताता हूँ, सुनो ध्यान से सुनो। अभी हमें आज रात को ही बैंक चोरी करना है। अरे सर लेकिन बैंक चोरी करना तो ये तो काफी ज्यादा रिस्की काम है ना। तुम मलिक के अंडर काम कर रहे हो, तुम्हारे लिए कुछ भी रिस्की नहीं होता है। लेकिन सर यार फिर भी बैंक चोरी करना डायरेक्ट, वो भी पहले ही दिन से, थोड़ा सा तो यार। अरे कुछ भी टेंशन लेने की बात नहीं है, मेरा सब कुछ सेटिंग रहता है, पुलिस तुम्हारा कुछ नहीं करेगा। बैंक से बाहर निकलते हुए मेरे को एक शॉर्टकट पता है, तुम सारे धन चुरा करके सारे कैश लेकर के उस वाले रास्ते से भाग के चले आना, कुछ भी एक भी पुलिस तुम्हें कुछ भी नहीं कर पाएगी। आ, अगर सर आप बोले हो तो चलो ठीक है। तो लॉस सैंटोस में वैसे एक ही सेंट्रल बैंक है, तो क्या हम उसी को ही चुराने वाले हैं सर? हाँ बिल्कुल, हम उसी को ही चुराने वाले हैं और वहां से ऑलमोस्ट हम सौ करोड़ का कैश चुराने वाले हैं फ्रैंकलिन। तो बिल्कुल आज रात के लिए तैयार रहना, ठीक है? बाकी तुम अभी रेस्ट कर सकते हो, मैं अभी घर के अंदर चलता हूँ। सर घर के अंदर चलता हूँ क्या, क्या मतलब है? अबे यार ये हमको क्यों इन्वाइट नहीं कर रहे हैं, कुछ लोचा है क्या? चलो ठीक है फ्रैंकलिन, बाद में मिलते हैं। अरे लेकिन सर यार ये मेरे को घर के अंदर तो नहीं बुला रहे लगता है। चलो मैं ही अंदर अंदर आ जाता हूँ। चलो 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 गाइस। फ्रैंकलिन तुम अंदर क्यों आ गए? आ, सर आपने ही तो बोला कि जितने दिन चाहो उतना दिन मैं यहाँ पर रुक सकता हूँ। और सबसे पहले तो तुम्हारे ये बच्चे को बोलो कि यहाँ पर खेलना बंद करे, ये फर्श बहुत ही अमीर लोगों का फर्श है। अरे लेकिन सर आप इतना भड़क क्यों रहे हो, हमने तो आपकी जान बचाया था ना, और थोड़ा सा तो खेल रहा हूँ। ये जगह खेलने के लिए नहीं है बच्चे। और फ्रैंकलिन मैंने तुम्हें बोला कि तुम जितने दिन चाहो उतने दिन रुक सकते हो, लेकिन घर के अंदर नहीं, तुम्हारा जगह गैरेज के अंदर है। सर कैसे बातें कर रहे हो, कोई मजाक कर रहे हो क्या? मैं गैरेज के अंदर रुकूं कि, क्या बोल रहे हो? हाँ फ्रैंकलिन तुम्हें लगता क्या है, तुम मेरे समान हो गए हो क्या? हाँ मैं अभी भी गुंडा हूँ और तुमने मेरा सिर्फ जान बचाया है, मेरे सारे धन तुमने कमा के नहीं दिया है मुझे। गैरेज के अंदर ही रहो चुपचाप, बाहर निकलो सभी के सभी। गाइस मेरे को भी बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ रहा है इस बुढ़े के ऊपर। मतलब कि यार इस बुढ़े ने बोला कि तुम लोग जितने टाइम चाहो उतने टाइम रुक सकते हो यहाँ पर, बट गराज के अंदर क्या, क्या सोच क्या रखा है। और मेरे भाई भाई SHINCHAN को भी इसने बुरा भला कह दिया। SHINCHAN तू बिल्कुल भी बुरा मत मान, इसका मौत तो भाई आज से मेरे हाथ में ही लिखा हो चुका है। अरे लेकिन आप इसको कैसे मार सकते हो, ये तो बहुत ही बड़ा सा गैंगस्टर है।
गैंगस्टर है तो क्या हुआ, तुम्हारा भाई भी कोई कम बड़ा गैंगस्टर नहीं है। वो, वो तो अलग बात है कि अभी मेरा थोड़ा हालत खराब चल रहा है। अरे लेकिन फ्रैंकलिन यार तू इसको कैसे मारा गया यार, वो सब बात की बात है, बट फिलहाल यार हमें कुछ भी करके थोड़े बहुत पैसा कमाना है तो उसके ऊपर ही फोकस करते हैं। उसके बाद ही हम किसको मारेंगे किसको नहीं मारेंगे वो अलग बात है। बट फिलहाल इसने हमें काम दिया है तो उसके लिए हमें यार थोड़ा सा तो इसके ऊपर शुक्रगुजार रहना होगा, क्योंकि यार अभी हमारे पास करने के लिए कुछ भी काम नहीं है, और अगर कुछ भी काम नहीं करेंगे तो यार खाएंगे क्या, पिएंगे क्या। और ये तो बुढ़ा मेरे को लग नहीं रहा है कि आज का खाना ये हमें देने वाला है।
भैया आप ये तो बताओ कि आप क्या अब सही में बैंक लूटने वाले हो? वो तो बहुत ही ज़्यादा रिस्की होगा ना, और ऊपर से यार ये बोल रहा है कि पुलिस भी आ सकती है।
हाँ मैं बैंक लूटूंगा जरूर, क्योंकि यार अभी मेरे पास करने के लिए कुछ भी काम नहीं है, तो हाँ लूटना तो होगा।
अरे लेकिन भैया इसमें तो बहुत ही ज़्यादा रिस्क हो सकता है ना, और हम लोग इसमें अगर पकड़ जाते हैं तो अभी तो सिर्फ के सिर्फ होमलेस है, और ऐसा ना हो कि हम लोग मुजरिमों की तरह जेल के अंदर रुकना पड़े हमें।
अरे तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो, अभी तुम लोग एक काम करो, तुम लोग यहीं पर रुको और मैं यार सारा काम खत्म करके आज रात को ही फिनिश करके सुबह को वापस आता हूँ। अरे सुनो लड़के, तुम बिल्कुल भी प्रिपेयर होकर तो है ना? हाँ मलिक सर, मैं बिल्कुल भी ज़्यादा प्रिपेयर होकर के हूँ, अभी आप बिल्कुल भी चिंता मत करो। और आप बस मेरे को ये बोल, बोलो कि यार वही काम करना है ना, सीधा मेन एंट्रेंस से घुसना है और पीछे वाला जो दरवाजा आप जो बोल रहे हो तो उसी से ही बाहर निकलना है ना, और वहाँ पर कोई भी पुलिस भी नहीं होती है, तो वही प्लान है ना बस। हाँ लड़के वही प्लान है। सुनो फ्रैंकलिन, तुम मेन अंडर के अंदर घुसोगे, मेन डोर के अंदर से, और वहां पर सबसे पहले दो तीन गार्ड होगे वहां पर। सबसे पहले मैंने जो पिस्तौल तुम्हें दिया है उनसे तुम दो तीन को खत्म कर देना। उसके बाद बाकी सारे जितने भी सारे लोग होंगे वो तो वैसे भी डर जाएंगे। उसके बाद और क्या, जब वो सब डर जाएंगे तो तुम अंदर जाओगे, अंदर एक वोल्ट होता है तो वहां पर से ही तुम पैसे चुराओगे और वहां पर पीछे वाले गेट से बाहर निकल के सीधा इसी जगह पर चले आओगे। यहाँ पर कोई भी पुलिस तुम्हारा कुछ भी नहीं कर पाएगा, ठीक है ना? ठीक है सर, ठीक है। और बाकी सर अभी मैं जाने के लिए आपका गाड़ी ले जाऊँ क्या, रोल्स रॉयस? अरे पागल हो गए हो क्या, तुम बाइक पे जाओगे, बाइक तुम्हारा मैंने थोड़े आगे खड़ा कर दिया है, जल्दी से जाओ। ओके सर ठीक है फिर, बिल्कुल जैसा आपकी मर्जी। चलो गाइस यार अभी ये बोल रहे हैं कि यार अभी हमें बाइक से ही जाना होगा, चलो ठीक है। ऑल राइट गाइस, तो अभी यार मेरे को बाइक भी मिल चुकी है, तो चलो फटाफट से यार अभी बाहर चलते हैं और यार सीधा चलते हैं बैंक के ओर। और यार देखो भाई गैंगस्टर के पास काम करने का ना भाई यही चीज़ होता है भाई, पहले ही दिन के अंदर से ये मेरे को यार बैंक लूटने के लिए बोल दिया। चलो ठीक है यार अभी क्या ही कर सकते हैं, तो चलो फटाफट से अभी मैं चलता हूँ बैंक के पास और वहीं पर से ही यार हम लोग कुछ भी करेंगे भाई, चुराएंगे या फिर क्या करेंगे वो तो यार वहीं पर ही जाकर के ही पता चलेगा। बाकी यार ऐसा कभी भी मैंने करा नहीं है, मतलब कि बैंक से चुराना यार पैसा कोई आम बात तो होता नहीं है कि मेरे पास इसके लिए भी एक्सपीरियंस हो, तो देखना होगा यार क्या होता है क्या नहीं। चलो फटाफट से अभी मैं चलता हूँ बैंक के पास और वहीं पर से ही आपसे बात करता हूँ। ओके गाइस ओके, अभी मैं इनके बैंक के पास आ तो चुका हूँ, बट यार अभी यार यहाँ पर तो लोग यार घूम फिर रहे, कहीं यार यहाँ पर जाना मेरे को, मेरे लिए यार रिस्क ना हो जाए। फटाफट से फिलहाल तो यार अपने गाड़ी को ही पीछे पार्क करता हूँ। आपको बताओ कि यार जब भी मैं यहाँ पर बैंक आता हूँ ना तो यार अपने गाड़ी को तो मैं यार पीछे ही पार कर देता हूँ, क्योंकि यार सामने यार गाड़ी को पार करने से ना यार बहुत ही ज़्यादा रिस्क होता है। मैं आपको बता नहीं सकता यार क्या रिस्क होता है, अजीब सा होता है कुछ यार। और वैसे भी यार अगर पुलिस आती है तो यहाँ पर भी दिक्कत हो सकता है। चलो गाइस यार अभी मैं यहाँ पर अपना पिस्तौल भी ले चुका हूँ। अभी यार ज़िंदगी में पहली बार यार मैं बैंक लूटने जा रहा हूँ, तो थोड़ा थोड़ा डर तो लग रहा है, बट चलो कोई बात नहीं। बट एक सेकंड यार, अगर मैं सीधा ऐसे जाऊँ तो रिस्क हो सकता है। रुको मेरे को यार एक मास्क पहनने दो, एक सेकंड रुको। चलो हो गया। अभी सबसे पहले चलो अंदर चलते हैं। ओके ओके ओके, बैंक का दरवाज़ा खोलते हैं। ओके तो अभी सबसे पहले यार हमें सिक्योरिटी गार्ड्स को मारना होगा। तो देखते हैं यार सबसे पहले सिक्योरिटी गार्ड्स कहाँ पर है। ओके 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 चलते हैं। ऑल राइट, ये रहा सबसे पहला वाला सिक्योरिटी गार्ड, इसको सबसे पहले मारते हैं बे साले। ओके गाइस अभी सारे लोग हमसे अभी डर चुके हैं। अभी दूसरा सिक्योरिटी गार्ड भी आ चुका है, इसको मारेंगे। रुको रुको रुको, इसको मारेंगे, अच्छे से मारेंगे। ये यहाँ पर आने दो साले, तेरी ऐसी की तैसी खड़े हो जा रहा है सामने से आकर के। चलो एक सेकेंड, यहाँ पर ये क्या हो रहा है? ये कुछ अलार्म टाइप का इसने लगा दिया है। ओके अभी ऊपर 4 स्टार पुलिस आ चुकी है चारों तरफ से। अबे ओ कोई यहाँ पर हिलो मत, बैंक जब तक मैं चुरा नहीं लेता तब तक यार तुम में से कोई भी बैंक से बाहर नहीं जाएगा। अगर यहाँ पर बैंक से बाहर जाने की जरूरत करते हो ना तो फटाफट से मार डालूंगा सभी को। खैर अभी क्या करना होगा, अभी थर्मल चार्जर टाइप का कुछ लगाना होगा। All right all right all right, wait for the gate to come open. Okay okay okay, तो अभी हमें थोड़ी देर यहाँ पर रुकना होगा। रुको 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 रुको। ओके अभी हम लोग चलते हैं थोड़ा और अंदर, और एक और गेट को भी यहाँ पर तोड़ना होगा क्या? सेम प्रोसेस है यार, सेम प्रोसेस है। चलो अभी दूसरा यहाँ पर लगा देते हैं थर्मल चार्जर को। ओके ओके ओके, ये भी दूसरा गेट भी पड़ने वाला है। और एक सेकेंड यार, ये लाइन कैसे चली गई? अबे यार अगर लाइन चले जाएगा तो मैं यार लूटूंगा कैसे? अभी तो मेरे को कुछ भी दिखेगा नहीं। बट कोई बात नहीं, अभी और नीचे चलते हैं, वहाँ पर चल के देखेंगे कि जो होगा देखा जाएगा। बट अभी यार मैं पीछे जा नहीं सकता क्योंकि यार इतने अंदर आ ही चुका हूँ तो यार चुराना तो होगा ही, वरना कुछ भी नहीं होगा। चलो अभी हैक द कंट्रोल पैनल, साले हैक कैसे करूँगा मैं अभी? चलो कोशिश करके देखते हैं, यहाँ पर कुछ इजी ही टास्क होगा यार। ओके लाइन भी वापस आ चुका है। अबे ये क्या चीज़ है, ये तो बहुत ही ज़्यादा आसान चीज़ है। चलो फटाफट से अभी इसको सेम रखते हैं। थर्ड भी हो गया, चौथा हो गया, पांचवा भी हो गया, छठा हो गया, सातवां। ओके अभी दोस्तों कंट्रोल पैनल भी हाजिर हो चुका है, यानी कि अभी थोड़े ही देर के अंदर ये जो वोल्ट है वो भी ओपन होने वाला है। ओके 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 ओके, हो गया ओपन, हो गया गाइस यार, गाइस यार ओपन हो गया। चलो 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 अभी फटाफट से जाकर के हमें सारा कैश लेना होगा। बस एक आखिरी गेट अभी तोड़ना है, देन सारा पैसा हमारा होगा। बट गाइस यार अभी यार मैंने आपको सारा प्लानिंग तो बताया नहीं है। अभी गाइस यार मैं पीछे वाला गेट से जाने वाला हूँ नहीं, मैं यार सामने वाले गेट से ही जाऊंगा ताकि यार मेरे पीछे एकदम से पुलिस लग जाए और यार मलिक को भी ऐसा लगे कि यार मेरे पीछे पुलिस पड़ जा चुका है और यार पुलिस ने मेरे को पकड़ लिया है। बट गाइस मेरा प्लानिंग बिल्कुल भी डिफरेंट होगा। मैं यार किसी जगह पर अंदर से जाकर के छुप जाऊंगा और ये जो बैग आप देख रहे हो ना, जिसको यार मैं अपने घर से ही साथ में लेके आया था, इसके अंदर इसके अंदर गाइस यार मैंने पुलिस का यूनिफॉर्म डाल दिया है। अब यार गाइस यार आपको पता ही होगा कि एक टाइम पर यार मैं पुलिस का चीफ भी रह चुका हूँ, बहुत टाइम पहले की बात है, वो मैं किसी और एपिसोड में बताऊंगा। तो यार अभी मैं उसी यूनिफॉर्म को यार इसके अंदर डाल दिया हूँ और मेरा सर तो भाई ढका हुआ है और अभी मैं सारा कैश ले जाने के बाद ये जो कपड़ा है उसको भी कहीं फेंक दूंगा, तो एकदम से नंगा होकर के ही जाऊंगा। हाँ पैंट पहन लूंगा, पूरा नंगा होकर के नहीं। और गाइस जब भी मैं बाहर जाऊंगा ना उसके बाद यार किसी जगह के अंदर जा कर के मैं छुप जाऊंगा और यार वो जो पुलिस चीफ का यूनिफॉर्म है उसको भाई साहब यार मैं पहन लूंगा। और यार बहुत शांतिपूर्ण जगह से मैं जब बाहर निकलूंगा तो यार सारे लोगों को ऐसा लगेगा कि मैं तो यार पुलिस ही हूँ और मैं भी तो यार चोर को ही ढूंढने आया हूँ। तो इसलिए गाइस यार मेरे ऊपर कोई अटैक भी नहीं करेगा और मैं यार वहां से पैसा लेकर के बच भी जाऊंगा। क्यों? मेरा प्लानिंग है ना एकदम से सॉलिड वाला प्लानिंग। मैं तो यार दिमाग से बहुत ही ज़्यादा चालाक तो वैसे भी हूँ। ऑलराइट, बाकी यार यहाँ पर ऑलमोस्ट हम लोगों ने तीन मिलियन डॉलर चुरा लिया है। चलो चलो चलो, तीन नहीं साढ़े तीन चुरा लिया ऑलमोस्ट। अभी बाहर चलते हैं और एक सेकंड रुको, कपड़े उतार लेते हैं। ओके ओके ओके, अभी कपड़ा भी उतार लिया है गाइस यार, कपड़े उतार लिया है। चलो फटाफट से अभी मैं बाहर जाऊंगा। ओके ओके, अभी पिस्तौल निकालते हैं। ये और ये पैसेंजर्स को डराना धमकाना भी बनता है। ये लोग कितने जोर शोर मचा रहे बे। रुको, एक, किसी एक को यहाँ पर मारना ही होगा, ये लोग साले चुप नहीं बैठेंगे। सॉरी मैनेजर, मुझे मारना होगा इसको। वैसे यार गाइस मैं यहाँ पर मारपीट में ज़्यादा बिलीव तो रखता नहीं हूँ, बट क्या ही कर सकते हैं। चलो अभी बाहर चल के देखते हैं। ओ ओ ओके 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 ओके, भाई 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 कितने सारे पुलिस आ चुके हैं यहाँ पर। रुको, ओ नो ओ नो गाइस यार बस मैं मर ना जाऊँ, बस बस यार गाइस यार मैं मर ना जाऊँ। ओके मारो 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 सालो, सबको मारते हैं सबको मारते हैं। रुको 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 रुको। ओके ओके गाइस, अब यार यहाँ पर अगर आप लोग फ्रैंकलिन ओपी कमेंट पर नहीं लिखोगे ना तो ये यार बिल्कुल भी ज़्यादा सही नहीं होगा। जल्दी से यार फ्रैंकलिन ओपी कमेंट भी लिख दो, क्योंकि आप देख रहे हो ना कि फ्रैंकलिन यार क्या क्या कर रहा है, मतलब कि यार मैं क्या क्या कर रहा हूँ आपको दिख रहा है ना। चलो अभी यार मेरे को कुछ भी करके यहाँ से भागना होगा। तो यार ओ शिट गाइस, ओ शिट, ये गाड़ी को भी यहीं पर ही एक्सीडेंट होना था। चलो फटाफट से अभी मैं यहाँ पर जाकर के अंदर कहीं पर छुप जाता हूँ, इसी झाड़ियों के अंदर ही छुप जाता हूँ। रुक जाओ एक सेकेंड। नहीं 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 गाइस यार यहाँ पर पुलिस आ चुकी है, यहाँ पर पुलिस आ चुकी है गाइस, यहाँ पर पुलिस आ चुकी है। चलो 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 भागो भागो भागो, कुछ भी करके गाइस यार कुछ भी करके यहाँ से मेरे को भागना होगा। और अभी यार ऑलमोस्ट सुबह भी हो चुका है। एक काम करते हैं, इन्हीं कहीं गाड़ी लेकर के भाग जाते हैं। ये गाड़ी यार मेरे को काफ़ी ज़्यादा मजबूत नजर आ रहा है। कहाँ मार रहे हो भाई मेरे को? और वैसे भी मैं पुलिस चीफ रह चुका हूँ तो ये गाड़ी तो मेरा चलाने का हक भी बनता है। चलो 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 भागो भागो भागो, कहाँ जाऊँ यार वो मेरे को समझ नहीं आ रहा। और यार सारे पुलिस यार, कितने सारे पुलिस पीछे पड़ चुके हैं। ओ नो ओ नो, तेरी ओ तेरी ओ भाई ओ भाई ओ भाई ओ भाई, कितने सारे पुलिस है। अबे यार कितने सारे पुलिस पड़ चुके हैं मेरे पीछे। ओ नो गाइस ओ नो, ये गाड़ी कैसे पलट गई बे।
ओके ओके ओके, गाड़ी ठीक हो गई, ठीक हो गई, ठीक हो गई। चलो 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 फटाफट से चलते हैं। अब यार कुछ भी करके मेरे को कहीं पर गाड़ी को रखना होगा जहाँ पर गाइस यार मैं अपना पुलिस वाले यूनिफॉर्म को पहन पाऊँ। अबे वो हो भाई रुको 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 यार, ओ बे यार ओ तेरी, मैं बस यार कुछ भी करके गाड़ी से यहाँ से बाहर नहीं निकलना चाहिए। फटाफट से बाहर निकलते हैं। अबे यार इस गाड़ी का ना हैंडलिंग इतनी ज़्यादा अजीब हैंडलिंग है ना इसका, मैं क्या ही बोलूँ यार गाइस आपको। चलो अभी फटाफट से यहाँ से मैं भागने की कोशिश करता हूँ। और बे यार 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 क्या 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 हो गया, ये क्या हो गया, ये क्या हो गया? मारो मत, मारो मत, मारो मेरे को। लगता है यार मेरे को अभी अपना ए के फोर्टी सेवन निकालना होगा। तुम लोग यार मेरे को यार हिंसा पर उतरने को मजबूत कर रहे हो, मजबूर कर रहे हो यार मेरे को फालतू में। मैं तो यार अपने अपने रास्ते निकल रहा था ना, क्यों मेरे को मार रहे हो सालो। चलो अब ये दूसरा वाला ये गाड़ी ले लेते हैं। चलो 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 भागते हैं भागते हैं भागते हैं कुछ भी करके गाइस यार यहाँ से मेरे को भागना ही होगा। और ये दूसरा गाड़ी भी सामने से आ रहा है। ओ नो ओ नो, भागो भागो गाइस, मैं कहाँ जाऊँ मेरे को अभी तक भी समझ में नहीं आ रहा कि मैं कहाँ जाऊँ। मैं सोच रहा हूँ कि कहाँ पर जाऊँ। और ये सामने फिर से पुलिस आ चुकी है। ओ भाई यार कितने सारे पुलिस है यहाँ पर। ओ नो गाइस, ओ नो, कहाँ जाऊँ कहाँ जाऊँ कहाँ जाऊँ। Okay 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 okay, भागते हैं भागते हैं भागते हैं। रुको यार, फाइव स्टार पुलिस पड़ चुकी है मेरे पीछे। मतलब कि यार बैंक ही तो लूटा हो, इतना क्या सीरियस हो रहे हो। चलो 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 गाइस, I think guys यार अभी न्यूज़ में भी आ चुका होगा ऑलरेडी कि यार लॉस सैंटोस के बैंक जो है वो अभी चोरी हो चुका है और कोई मुस्लिम उसको चुरा ले जा चुका है। I think ये न्यूज़ अभी छप चुका होगा। बट और यार मलिक को भी पता चल चुका होगा कि यार मैं पकड़ा जा चुका हूँ। अब यार ये यार मेरे ऊपर गुस्सा करके यार SHINCHAN और CHOP को कुछ ना कर ले बस। बट चिंता क्यों कर रहे हो, एक बार यार मैं यहाँ से बच के निकल जाऊँ, उसके बाद यार CHOP और SHINCHAN को भी मैं वहाँ से जाकर निकला दूंगा। और गाइस चिंता आप बिल्कुल भी मत करो, क्योंकि यार CHOP और SHINCHAN को मैं ऑलरेडी भी बोल के आया था वहाँ पर कि यार तुम लोग यार कहीं पर यार भाग भाग जाना, क्योंकि यार वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा रिस्क हो सकता है। और ये मेरा सीक्रेट प्लानिंग के बारे में मैंने उन लोगों से भी बात करा हुआ है, तो आप लोगों को यार चिंता करने की बिल्कुल भी बात नहीं है। आपका SHINCHAN और CHOP एकदम सुरक्षित है, बट मैं नहीं हूँ सुरक्षित, मैं नहीं हूँ भाई। यहाँ पर मेरे को कितने सारे गोलियाँ पड़ रहे हैं और यहाँ पर ये भयंकर एक्सीडेंट हो चुका है। लगता है गाइस यार यहाँ पर मेरे को फिर से मारपीट करना होगा। रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ। यहाँ पर सामने दोबारा से पुलिस आ चुकी है। I think मारना होगा। मारते हैं मारते हैं मारते हैं। कितने सारे पुलिस है भाई साहब यार, कितने सारे पुलिस है। मेरे को यहाँ से भागना ही होगा। ओ भाई घेर लिया है, घेर लिया है, घेर लिया है। भागो भागो भागो, यहाँ से निकलते हैं, यहाँ से निकलते हैं गाइस यार, यहाँ से निकलते हैं। यहाँ पर पुलिस आ चुके हैं, यहाँ पर बहुत सारे पुलिस है गाइस, यहाँ पर बहुत सारे पुलिस है। चलो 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 आगे चलो आगे चलो। कुछ भी गाड़ी दिखे ना मेरे को, बस ले जानी है मेरे को, कुछ भी गाड़ी लेकर के यहाँ से जाना होगा। चलो फटाफट से यहाँ से भागते हैं। कोई यहाँ पर मेरे को गाड़ी क्यों नहीं नजर आ रहा? चलो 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 चलो, ये, ये ओके, ये गाड़ी नजर आ गया मेरे को। ये कूड़ा वाला गाड़ी है, चलो इसी को ही लेकर के चलते हैं। ये कूड़ा वाला गाड़ी है बट मेरे को उससे घंटा फर्क नहीं पड़ता। मैं चलो तो यार लेकर के चलता हूँ। Okay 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 okay, आगे चलते हैं आगे चलते हैं।
आगे चलते हैं, आगे के बहुत ही बड़ा होटल है, वहाँ पर मैं छुप सकता हूँ। चलो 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 चलो, फटाफट से चलते हैं, फटाफट से चलते हैं। ओके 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 ओके, ये रहा होटल गाइस, ये रहा होटल। फटाफट से यहाँ पर गाड़ी को पार करते हैं और यार सीधा छत पर चलते हैं, क्योंकि यार पुलिस वाले छत के ऊपर आते आते टाइम लगेगा। फटाफट से चलो। Okay okay okay, all right guys, तो अभी मैं यार छत के ऊपर सुरक्षित हालत में यहाँ पर आ चुका हूँ। तो फटाफट से गाइस यार अभी मैं अपने कपड़े को बदल लेता हूँ, पुलिस वाले यूनिफॉर्म पहन लेता हूँ। उसके बाद यार सभी लोग मेरे को चीप समझेंगे और उसके बाद तो मेरे को कोई मारेगा भी नहीं। रुको एक सेकेंड रुको, मैं मेरे को बस कपड़े उतारने दो। ऑल राइट गाइस, अभी मैं यार पुलिस वाले यूनिफॉर्म पहन चुका हूँ, कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा हूँ ना यार। और बाकी यार चलो पैराशूट लेकर के यहाँ पर नीचे उतरते हैं। ओके थ्री टू वन, ओ भाई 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 भाई, ओके बच गया, बच गया गाइस यार, बच गया। ओ हेलो सारे ऑफिसर्स यहाँ पर क्यों खड़े हो? बस सर बात यह है कि यहाँ पर एक चोर है। कौन सा चोर है? सर आपको नहीं पता है क्या लॉस सैंटोस का बैंक चोरी हो चुका है और वो मुस्लिम इसी होटल के अंदर घुसा है। अरे इसी होटल का इंचार्ज ऑफिसर मैं ही हूँ और यहाँ पर मैं देख रहा हूँ कोई भी यहाँ पर मतलब कि चोर वोर नहीं है, वो कहीं दूसरे जगह पर गया होगा। तुम लोग साले कामचोर सभी पुलिस वाले यहाँ पर आ गए हो। चलो अभी फटाफट से मेरे लिए गाड़ी बुलाओ, मेरे को यार पुलिस स्टेशन जाना है। अच्छा ठीक है सर, हम आपके लिए गाड़ी बुलाते हैं सर, जाइए सर। चलो गाइस यार यहाँ पर तो मेरे को कोई भी पहचान नहीं पाया। ओके गाड़ी इतना जल्दी आ भी गया। चलो गाइस यार इसी वाले गाड़ी को लेकर के चलते हैं और अपने असली वाले घर के अंदर पास चलते हैं। और यार मजे की बात देख रहे हो, कोई भी मेरे को पहचान ही नहीं पाया, इतना ज़्यादा बैंक लूटा हो। और मेरे पास ना अभी भाई चालीस से पचास करोड़ रुपए के पास है, क्योंकि यार काफ़ी सारे पैसे मैंने लूटा था वहाँ पर। तो यार आपको दिखने में तो लग रहा होगा कि मैंने साढ़े तीन मिलियन डॉलर ही चुराया था, जो कि ऑलमोस्ट यार पच्चीस करोड़ तीस करोड़ के पास होता है। बट नहीं गाइस यार अभी पंद्रह बीस करोड़ मैंने और भी चुराया था, तो सब कुछ नाम कुल मिला करके पचास से साठ करोड़ तो मेरे पास है ही। बाकी फटाफट से अभी हम अपने घर को वापस से परचेज करेंगे। चलो अभी हम लोग अपने घर के पास भी आ चुके हैं, बट एक सेकेंड, हम लोग यार घर के पास आ तो चुके हैं, बट पुलिस वाले सायरन वाले गाड़ी को अंदर लेकर के नहीं जा सकते क्योंकि यार डाउट हो सकता है। चलो अभी अंदर चलते हैं, बट वेट, मैं पुलिस यूनिफॉर्म पहन करके भी मल्होत्रा साहब से बात नहीं कर सकता। और एक सेकेंड रुको, एक काम करते हैं, अपने दूसरे वाले गेट के अंदर से घुसते हैं और अपने पुलिस वाले यूनिफॉर्म को खोल लेते हैं। और यार कोई अभी ये यूनिफॉर्म देख के यार बिल्कुल भी कोई पता नहीं लगा पाएगा कि मैं पुलिस वाला हूँ, और ना ही मेरा कोई चेहरा दिखाए, तो यार कुछ भी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। ओके ओके ओके, अभी नीचे उतरते हैं। कहाँ गए मल्होत्रा जी? ये क्या पानी के साथ खेल रहे हैं? ओ हेलो मल्होत्रा साहब, क्या कर रहे हो? ये पानी वानी के साथ खेल रहे हो? अरे फ्रैंकलिन तुम यहाँ पर आए हो क्या? हाँ हाँ मल्होत्रा साहब, मैं ही आया हूँ यहाँ पर। अरे मल्होत्रा साहब आप क्या कर रहे हो ये? अरे बेटा बस वो पानी के साथ खेल रहा था। अच्छा मल्होत्रा साहब ठीक है। बाकी यार मुझे ये जो घर है जो नीलामी के टाइम पर यार आप लोगों ने खरीद लिया था, मतलब कि आपने खरीद लिया था, और यार मैं वही घर को यार दोबारा से खरीदने आया हूँ। अरे लेकिन फ्रैंकलिन बेटा तुम्हारे पास इतने पैसे कहाँ से आ गए कि तुम घर नीलामी भी कर रहे हो और दोबारा से खरीदने भी आ रहे हो? अरे ओ मल्होत्रा, साहब आपको क्यों इतना जल्द जानना है? आप मैंने तो पैसा दे रहा हूँ ना आपको। वैसे कितने रुपए में खरीदा था आपने इस घर को? डेढ़ करोड़ के पास आस में तो खरीदा था मैंने इस घर को। चलो ठीक है, ये रखो दो करोड़ और चलो निकलो यहाँ से। अरे लेकिन बेटा ऐसे अचानक से। नहीं नहीं नहीं, अचानक से अचानक से कुछ नहीं, आप निकलो यहाँ से, पैसे तो ले लिए ना, चलो निकलो यहाँ से। और ये आज से ये घर दोबारा से मेरा हो चुका है। और हाँ, आज से ऐसा नौबत बिल्कुल भी नहीं आएगा कि ये घर दोबारा से नीलामी होगा। चलो मल्होत्रा जी फटाफट से घर से बाहर निकल जाइए। अच्छा ठीक है बेटा, ठीक है। ऑल राइट गाइस यार अभी यार ये घर को मैं दोबारा से खरीद के ला चुका हूँ। और आपने यार आज के एपिसोड पर देखा कि किस तरीके से मैं यार बिल्कुल होमलेस हो चुका था और वहां से कितना ज़्यादा स्ट्रगल मैंने करा और फाइनली फाइनली मैं दोबारा से अमीर बन गया। और आज अभी मैं यार इस घर को दोबारा से खरीद भी चुका हूँ। उसके बाद के बाद अभी मेरे पास यार कितने सारे पैसे भी आ चुके हैं। मतलब कि यार इसको छोड़ करके भी मेरे पास पचास से साठ करोड़ रुपए तो आ भी चुका है। और बाकी यार SHINCHAN और CHOP वो लोग भी यार घर से भाग चुके हैं। मतलब कि यार वो जो यार मलिक साहब के घर पर वो लोग रुके हुए थे ना मलिक के पास, तो वहां से भी वो लोग भाग चुके हैं। और मेरे यार उनके साथ भी बातें हो चुका है, वो भी फटाफट से इसी वाले घर के अंदर ही आने वाले हैं। और यार अगर इसका पार्ट टू में बनाऊंगा ना तो मलिक को मैं कैसे मारूंगा वो मैं बताऊंगा, क्योंकि यार उसने मेरा बेइज्जती करा था घर के अंदर बुला करके, तो उसको भी जरूर मारेंगे गाइस यार। बट फिलहाल दोस्तों अगर आपको आज का एपिसोड अच्छा लगा है तो वीडियो को जल्दी से जल्दी से लाइक करो। और यार अगर पहली बार मुझे देख रहे हो तो चैनल को पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करो। आज का एपिसोड देखने के लिए बहुत ही ज़्यादा शुक्रिया। मिलते हैं दोस्तों अगले वाले एपिसोड के अंदर, तब तक के लिए आप सब अपना ख्याल रखिए। Good bye.